आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, the question is equilibrium constant एक reaction के लिए हमें 100 गिवन है, टेम्परेचर 300 केल्विन पे, 1 atm हमारा प्रेशर गिवन है, तो हमें वैल्यू बतानी है डेल्टा जी नॉट की क्या होगी इस टेम्परेचर और इस प्रेशर पे, माइनस एक्स आर के टर्म्स में है, तो मुझे वैल्यू निकालनी है एक्स की। ठीक है, हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, एक्स की। तो देखो हमारा रिलेशन क्या होता है, डेल्टा जी इक्वल होता है delta G naught plus 2.303 R T log K। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा क्या है, free energy change delta G naught के इक्वल है, जो किसके इक्वल है, 2.303 आर टी लॉग के। अब हमें इक्विलिब्रियम पे बात की गई है, ठीक है, तो क्या होगा देखो, इक्विलिब्रियम पे क्या होता है, जो मेरा रेट ऑफ फॉरवर्ड reaction है वो इक्वल हो जाएगा रेट ऑफ बैकवर्ड reaction के, मतलब जिस reaction से हमारी रेट फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव कर रही है उसी रेट से reaction बैकवर्ड डायरेक्शन में मूव कर रही है। तो जो हमारा नेट एनर्जी चेंज होता है इस मोमेंट पे इक्विलिब्रियम पे, वो तो जीरो हो जाएगा, और अगर एनर्जी जीरो तो डेल्टा जी की वैल्यू भी मेरी जीरो हो गई इक्विलिब्रियम पे। तो इक्विलिब्रियम पे क्या होता है कि मेरा डेल्टा जी नॉट किसके इक्वल हो जाएगा, ये तो जीरो हो गया, माइनस 2.303 आर टी, और यहाँ पे क्या हो जाएगा आर टी लॉग के इक्विलिब्रियम। ठीक है, और यहाँ पे हमें सब कुछ वैल्यूज गिवन है तो जस्ट पुट कर लेंगे वैल्यूज। यहाँ पे Equilibrium constant की गिवन है, टेम्परेचर, तो अब क्या करेंगे देखो पुट कर देती हूँ मैं इन वैल्यूज को। यहाँ पे हमें गिवन है equilibrium constant, temperature, pressure, value delta G naught minus X R के टर्म्स में आ जाएगी। तो देखो यहाँ पे क्या होगा, minus two point three zero three, R को एज इट इज लिखेंगे, टेम्परेचर 300 है और लॉग यहाँ पे कितनी गिवन है हमें वैल्यू 100। ठीक है ना, तो देखो आपको पता है हमारा जो लॉग 100 होता है, मैं इसको कैसे लिख सकती हूँ, लॉग 10 का स्क्वायर, और आपको पता है log m raise to n की पावर होती किसके इक्वल होता है, ये n log m के इसके इक्वल होता है। जब अगर ये पावर में चला गया तो बेस 10 है, तो इसको मैं क्या लिख सकती हूँ, अगर ये लॉग 10 का स्क्वायर है तो ये 2 लॉग 10 हो जाएगा, और ये बेस 10 है लॉग का तो ये हो गई 1, 2 इंटू वन, तो ये 2 आ गई वैल्यू। तो यहाँ पे अगर मैं इसकी ये वैल्यू पुट करती हूँ यहाँ पे इसके इक्वल तो 2 आ जाएगा, और यहाँ देखो क्या होगा हमारा अब minus two point three zero three into R into 300 into ये तो कितना हो गया 2 के इक्वल, तो ये कैलकुलेट होके मेरी वैल्यू आती है minus one three eight one point eight R. ये हमारी वैल्यू आ गई डेल्टा जी नॉट की, और हमें ये गिवन थी किसके इक्वल आएगी, माइनस एक्स आर के, तो माइनस एक्स आर के इक्वल ये वैल्यू आ गई मेरी, माइनस एक्स आर के इक्वल कितनी आई, माइनस एक्स आर। तो एक्स की वही फाइंड आउट करनी थी, तो कंपेयर कर लो, एक्स की वैल्यू आ जाएगी हमारी one three eight one, one three eight one point eight, ठीक है, one three eight one point eight. ये हमारा इस क्वेश्चन का हो गया final answer. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।